Hello everyone, my name is Yash Maheshwari and welcome to this channel. So this video is dedicated for all the students जो मेरे इस चैनल पे मेरे से पढ़ रहे हैं and the students जो अभी इस चैनल को ज्वाइन करने वाले हैं maybe in the future. So this is a very crucial video for all the students studying from class ninth up to class twelfth. And अगर आप ये वीडियो अकेले बैठ के देख देख रहे हैं तो I would request कि आप ये वीडियो ज़रूर अपने मम्मी पापा के साथ बैठ के देखिए या उनको ज़रूर दिखाइए। So basically in this video we'll be talking about the career options. Career क्या होता है भाई, करियर ऑप्शंस क्या क्या हैं हमारे पास। सो, मैं ज़्यादातर बच्चों से जिनसे भी बात करता हूं मुझे ये समझ में आता है कि भाई इस सोसाइटी में, इंडियन सोसाइटी में जहां पे हम लोग रहते हैं, या तो हर पेरेंट चाहता है कि मेरा बच्चा इंजीनियर बन जाए and that too from I I T, या फिर मेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए अगर वो बायो स्ट्रीम से है and that too from AIIMS और मे बी पी जी आई या बहुत अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज से। थर्ड क्राइटेरिया वो वाले पेरेंट्स का है जो चाहते हैं कि मेरा बच्चा सी ए बन जाए अगर उसने कॉमर्स फील्ड ली है। Fourth criteria is the criteria of parents जो चाहते हैं कि मेरा बच्चा यू पी एस सी का एग्जामिनेशन क्रैक करे और आई ए एस पी सी एस बने। So do we have only these four fields as our career option? क्या हमारे पास यही चार फील्ड्स हैं as career option? Engineers, doctors, C A and U P S C, I A S, P C S. क्या हमारे पास यही ऑप्शंस हैं? मैं आपको बताता हूं पर्सनली, ज्यादातर पेरेंट्स जिनसे मैं मिलता हूं, ज्यादातर स्टूडेंट्स जिनसे मैं मिलता हूं, उनको ये नहीं पता कि मुझे अपने बच्चे को क्या कराना है या उनका बच्चा एक्चुअली में क्या करना चाहता है लाइफ में, उसके क्या करियर गोल्स हैं, ये बच्चे को भी नहीं पता, ये पेरेंट्स को भी नहीं पता। And even after completing their graduation, post graduation, आधे से ज्यादा जनता को ये नहीं पता होता है कि हमको जीवन में करना क्या है, हमको क्या चीज़ करने में अच्छा लगता है, ऐसी कौन सी फील्ड है जिसमें हम चले जाएं, जिसमें हम एक्सेल कर सकते हैं, हमारे लिए कौन सी फील्ड नहीं है, हमारे लिए कौन सी फील्ड है। ये डिसीजन ग्रेजुएशन के बाद क्या, पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद, पी एच डी के बाद भी लोगों को समझ में नहीं आता है। एज अ रिजल्ट वो लाइफ भर स्ट्रगल करते रहते हैं। किस चीज में स्ट्रगल करते हैं? सो फॉर एग्जाम्पल, आप प्यार किसी से करते हैं और आपकी शादी किसी से हो जाती है। So if you love someone and you marry the other person, तो होता क्या है, उसमें आपको बहुत सारे कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ते हैं, आपको बहुत सारी चीजें सैक्रिफाइस करनी पड़ती हैं, एंड जो दिल से एक फीलिंग निकलती है, जो आपकी इनर फीलिंग होती है, वो किल हो जाती है। As a result you do not enjoy your life, आपकी लाइफ एक मिजरी बन जाती है और आप बैलेंस करने में ही लगे रहते हो कि भाई जो चीज़ मैं कर रहा हूँ वो मुझे अच्छा नहीं लगता, बट मुझे करना पड़ रहा है just because I have to look after my parents, I have to earn money, I have to get food for myself, for my family, मुझे एक सोशल स्टेटस चाहिए। All these factors later on becomes a barrier for you, और वो धीरे धीरे आपके ऊपर बर्डन बनते जाते हैं। एज अ रिजल्ट धीरे धीरे आपकी लाइफ जो है बहुत मोनोटनस हो जाती है और आपको कोई कुछ भी इंटरेस्टिंग नहीं लगता, कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अगर आपको यकीन ना हो तो आप अपने मम्मी से, अपने पापा से, अपने चाचा से, अपने ताऊ से, जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, उन रिलेटिव से अगर आप जाके पूछिए कि पापा आप बिजनेस करते हो तो आप ये बिजनेस जब करते हो क्या आपको बहुत अच्छा लगता है? क्या आप हर सुबह उठते हो एक्साइटेड होके कि वाह आज का दिन तो बहुत अच्छा होने वाला है, आज तो मैं ये करने वाला हूँ, आज तो मैं अपनी दुकान पे जाने वाला हूँ, शॉप पे जाने वाला हूँ, या मैं आज आपके पापा सर्विस करते हैं तो आज मैं बहुत एक्साइटेड होके उठता हूँ कि हाँ भाई मैं सर्विस में बहुत मज़ा आता है मुझे। Every morning I wake up, I am I feel very excited, I feel happy कि भाई I am going to this particular office. या आपके पापा अगर डॉक्टर हैं तो उनको बहुत मज़ा आता है कि मैं पेशेंट्स को देखूंगा, he is very excited और she is very excited कि भाई मैं आज पेशेंट्स को देखूंगी, मैं उनकी दुख दर्द को दूर करूंगी। ऐसे अगर आप अपने पेरेंट्स से पूछिए, अपने चाचा से, अपने रिलेटिव से पूछिए, सो I think ninety nine point nine percent लोग ऐसे होंगे जिनको अपने काम में खुशी नहीं मिलती होगी, जिनको अपना काम करके अच्छा नहीं लगता होगा at the end of the day. हो सकता है बहुत सारे लोग उस चीज को एक्सेप्ट करें और बहुत सारे चीज लोग उस चीज को एक्सेप्ट ना भी करें, बट जब भी आप उनसे फ्री होके प्यार से इत्मीनान से बैठ के उनके साथ बात करोगे, if you will discuss with them कि पापा या मम्मी या भैया या दीदी जो आप कर रहे हो क्या आपको उस चीज से खुशी मिलती है, सो निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट लोग कहेंगे नहीं भाई हमको इससे खुशी नहीं मिलती, हम सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमको अपनी फैमिली चलानी है, क्योंकि हमको खाना खाना है, क्योंकि हमको अपने बिल्स पे करने हैं, क्योंकि हम इस फील्ड में इतने साल से हैं तो अब हम यही करेंगे और कुछ नहीं कर सकते, या हमारे अंदर ऐसी स्किल्स ही नहीं है कि हम अपने आप को अपग्रेड कर पाएँ, हम कोई ऐसा काम करें जो हम सच में ज़िंदगी में करना चाहते थे। That is the question and that is the topic for today's video. तो बेसिकली ये प्रॉब्लम जो है ये सिर्फ आपके साथ नहीं है, ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी थी, ये प्रॉब्लम मेरे भाई के साथ भी थी, ये प्रॉब्लम मेरे कजन्स के साथ भी थी, ये मेरे बहुत सारे Students के साथ ये सेम प्रॉब्लम रहती है। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है? सो बेसिकली हमारे इंडिया में क्या है ना कि सब आदमी जो है वो बहुत एक्सपर्ट है। आप बोल दो कि मुझे बुखार हो रहा है, खांसी हो रही है, कोई जाने ना जाने, लेकिन आपको वो दस टाइप की मेडिसिन जरूर दे देगा कि भाई ये खा लो, ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, सुबह उठ के हनी पी लिया करो, शाम को उठ के लेमन पी लिया करो, इससे सब कुछ सही हो जाता है। Even if you ask for fitness, आप मान लो थोड़े से हेल्दी हो या आप वीक हो, आप मसल्स गेन करना चाहते हो, आप वेट लूज करना चाहते हो, आप किसी भी एक्स वाई जेड पर्सन से अगर आप पूछोगे कि क्या करें, हर आदमी आपको कोई ना कोई एक्सपर्ट टिप जरूर बता देगा। And this age of information, अगर आप गूगल पे भी डालो तो आपको बहुत सारी चीजें मिलती हैं जिसमें से निन्यानवे परसेंट चीजें फेक होती हैं और एक परसेंट ही चीज जो होती है वो ढंग की होती है जो किसी एक्सपर्ट के द्वारा आपको बताई गई होती है।
सो बेसिकली इस एज में, एज ऑफ इंफॉर्मेशन में क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है ये भी पता करना बहुत मुश्किल है आज के ज़माने में, राइट। तो बेसिकली अगर आपको एक्सपर्ट राय नहीं मिलती है, आपको कोई भी आके कुछ भी समझा देता है और एज अ रिजल्ट आप उसको एक डिसीजन मान के बैठ जाते हो, या एज अ रिजल्ट आपके जो चॉइसेस हैं लाइफ में वो उन फैक्टर्स पे डिपेंड करने लगते हैं जो शायद किसी एक्सपर्ट ने आपको नहीं बताया, जो शायद आपको किसी भी एक्स वाई जेड आदमी ने बताया। फॉर एग्जाम्पल निन्यानवे परसेंट लोग अपना करियर चूज करते हैं just by looking at, let's say अगर आप किसी पे uh, बहुत भरोसा करते हैं या if you look up to someone. For example I used to look up to my uncle, my chacha, who is uh, working with T C S as a C O O from past around uh, twenty-five years. वो C O O है T C S में। सो, मैंने सोचा था मैं इंजीनियरिंग करूंगा, मैं अपने चाचा जैसा बनूंगा, मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनूंगा और मैं एक बड़ी सी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करूंगा। The way he is living his life, मैं भी वैसी ही लाइफ जीऊंगा। हो सकता है आपने किसी डॉक्टर को देख के ये सोचा हो कि जैसी लाइफ ये डॉक्टर जी रहा है, जैसे पैसे ये कमा रहा है, जैसा रिस्पेक्ट इसको सोसाइटी में मिलता है, मुझे भी यही सेम चीज चाहिए। मे बी आपने किसी बैंकर को देखा होगा कि जो रिस्पेक्ट इस बैंकर को मिल रहा है, जो रिस्पेक्ट एक आर्मी ऑफिसर को मिल रहा है, जो रिस्पेक्ट एक आई ए एस ऑफिसर को मिल रहा है, जो पैसा वो कमा रहा है, the standard of life he is living, ये मुझे चाहिए। तो बेसिकली आप जो भी ज्यादातर बच्चे ज्यादातर बच्चे जब कोई भी करियर डिसीजन लेते हैं, decision related to your career, तो आप इन सब फैक्टर से बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो जाते हो और आप अपना करियर डिसीजन लेते हो। And later on in your life you realise that वो जो डिसीजन हमने क्लास नाइन टेंथ में लेना था वो सही नहीं लिया। एज अ रिजल्ट आपकी पूरी की पूरी लाइफ मिजरेबल हो जाती है, आपकी पूरी की पूरी लाइफ में आप उस बर्डन को ढोते रहते हो। मैं अपनी ही कहानी बताता हूं, मुझे खुद नहीं पता था कि मुझे टीचर बनना है। I like teaching, मुझे नहीं पता था मुझे पढ़ा के मज़ा आता है। एंड मैं सच्ची बता रहा हूँ, मुझे पढ़ा के बहुत मज़ा आता है अपने छोटे बच्चों को। मैंने इंजीनियरिंग की, मुझे लगा कि मैं चाचा जैसी लाइफ जी लूंगा। मैंने जब कंप्यूटर्स के सामने बैठ के जॉब किया, मैं इंजीनियरिंग में बहुत अच्छा था, फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक आती थी मेरे कॉलेज में। मेरा प्लेसमेंट हो गया था सिक्स सेमेस्टर में, थर्ड ईयर में मेरा प्लेसमेंट भी हो गया था, प्री प्लेसमेंट था मेरा। किसी भी बैच में मेरे किसी भी बैच वाले बच्चे का नहीं हुआ था, मेरा हो गया था। उसमें भी मैं रैंक वन था, क्योंकि जो लॉजिकल रीजनिंग का जो पेपर आया, प्रोग्रामिंग का जो पेपर आया, मैथमेटिक्स से रिलेटेड जो पेपर आया, इंग्लिश कम्युनिकेशन मेरा अच्छा था। एज अ रिजल्ट मेरा प्लेसमेंट हुआ, मेरा रैंक वन था। जब मैंने काम करना शुरू किया then I realise यार ये मज़ा नहीं आ रहा, कंप्यूटर के सामने बैठ के प्रोग्रामिंग करना, प्रोग्राम्स रन करना, फिर प्रोग्राम्स में एरर आ रहे हैं, उन एरर्स को दूर करना, फिर मज़ा नहीं आया। लगा यार कितनी बोरिंग लाइफ है। और जब मैं ऑफिस उठ के जाता था तो सच्ची बता रहा हूँ मेरा मन नहीं होता था ऑफिस जाने का, कि यार अभी ऑफिस जाना है, मन नहीं हो रहा बिल्कुल।
फिर मैंने अपनी लाइन चेंज की। मुझे बचपन से मेरा मन था कि भाई मैं डिफेंस ज्वाइन करूँ, I I should serve my nation. मेरा यही सपना था कि मुझे अपना नेशन को सर्व करना है। और मुझे लगता था कि डिफेंस में जो प्राउड फील होता है, डिफेंस में जो आपको रिस्पेक्ट मिलती है, जो सैलरी मिलती है, जो यूनिफॉर्म पहन के जो एक कॉन्फिडेंस आता है, ये मुझे चाहिए था। बट अनफॉर्चुनेटली वो भी मुझसे नहीं हो पाया। मैंने ट्राई बहुत किया पर वो मुझसे हो नहीं पाया। मतलब मैं उसका मैंने सारे एंट्रेंस एग्जाम्स निकाल लिए, चाहे एन डी ए के हो, चाहे सी डी एस के हो, चाहे एफ कैट के हो, जो भी थे वो सब मैंने निकाले। मैं हमेशा कॉन्फ्रेंस आउट हो जाता था। कॉन्फ्रेंस आउट बेसिकली मीन्स कि मेरे पर्सनालिटी में ऐसी कोई चीज़ मिसिंग थी जो मुझे ऑफिसर नहीं बनने दे रही थी। सो ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ वहाँ पर ढूंढी जाती है, मेरे अंदर नहीं थी। एज अ रिजल्ट मैं हर बार रिजेक्ट हुआ। I have given seven S S Bs and seven S S B से मैं बाहर हो गया। उसके बाद फिर से प्रेशर आया कि भाई वापस आपको इंजीनियरिंग करनी है और इंजीनियरिंग वाली ज़िंदगी ही जीनी है। जब वो किया तो भाई अच्छा नहीं लगा। मेरे पास बैकअप था, मेरे फादर एक बिजनेसमैन थे, तो मेरे पास बैकअप था। मेरे फादर ने मेरे फादर की कुछ तबीयत भी खराब हो गई थी, उन्होंने कहा वापस आ जाओ और बिजनेस करो, स्टार्ट करो। जब मैंने बिजनेस करना शुरू किया फादर के साथ, तो पहले तो मुझे बहुत चार्मिंग लगा कि वाह, बिजनेस में तो हम पूरे मालिक होते हैं, हमारे नौकर होते हैं, हम दूसरों को ऑर्डर्स देते हैं, बिजनेस करेंगे, एंटरप्रेन्योर्स बनेंगे, शार्क टैंक में जाएंगे और बहुत बेहतरीन काम करेंगे। बट लेटर ऑन जब मैंने वो काम भी शुरू किया अपने फादर के साथ, तो उसमें भी मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं मिला, उसमें भी मुझे मज़ा नहीं आया। फिर मेरे पास क्या ऑप्शन था? फिर मेरे पास एक दूसरा ऑप्शन था, क्योंकि मैं साथ में जब कॉलेज में था तो साथ साथ पढ़ा रहा था लोगों को, अपने दोस्तों को, छोटे बच्चों को। एज अ रिजल्ट मुझे ये थोड़ा सा रियलाइज हुआ कि भाई ये चीज़ अच्छी है, I like this. As a result मैंने पढ़ाना शुरू किया और जब मैंने पढ़ाना शुरू किया then I realise कि भाई ये मेरा फोटे है, ये मेरी पर्सनालिटी से मैच करता है और ये जो पढ़ाना है इससे मुझे सही में मज़ा आता है। मतलब जब मैं सो के उठता हूँ सुबह तो मुझे मेरे मन में एक मिशन होता है कि आज मुझे ये ऐसे पढ़ाना है, ये इतने अच्छे से पढ़ाना है। मैं उसके लिए प्लानिंग करता हूँ, रात में दो दो ढाई ढाई तीन तीन बजे तक जाग के बच्चों के लिए प्लानिंग कर सकता हूँ, क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है। ये करने में मैं थकावट महसूस नहीं करता, मुझे ये नहीं लगता कि यार मैं थक गया हूँ। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आप टाइम देख लो, यहाँ पे तीन बज रहा है और ये तीन सुबह का नहीं बज रहा है, दोपहर का नहीं बज रहा है, ये तीन अभी रात का हो रहा है। मतलब बोले तो अभी एक दो घंटे में चार पाँच बज जाएगा और सुबह हो जाएगी। मुझे अभी नींद नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही? Because मैं ये सोच रहा था कि इस वीडियो को मैं कैसे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाऊं, कैसे इतना इंपॉर्टेंट मैसेज आप तक कन्वे करूं कि भाई deciding your career is a very major option, very major decision in your life. इसका कोई और ऑप्शन ही नहीं है, ये बहुत बड़ा डिसीजन है।
Bigger than choosing a girl for yourself और bigger than choosing a boy for yourself. आप शादी करते हो तो शादी करने का जो डिसीजन है वो छोटा डिसीजन है as compare to deciding your career. और करियर के लिए ही हमारे इंडियन एजुकेशन सिस्टम में, अब पता नहीं ये फ्लॉ है या क्या कह सकते हैं, या हम इतने प्रिविलेज नहीं थे कि हम इसका फ़ायदा उठा सके या हम ये रियलाइज़ कर सकें सही टाइम पे, सही एज पे कि what is good for me, what suits my personality, what are the career options which I can choose. I was a studious student, I was also good in sports, I, I, I was also good in co-curricular activities. <coughs> पर मुझे अगर पहले से पता होता कि मुझे टीचर बनना है तो शायद मैंने इंजीनियरिंग ना की होती, शायद मैं आज पीएचडी होता मैथमेटिक्स से, या मैथमेटिक्स मैंने और अच्छे से पढ़ी होती, या मैंने टीचिंग को और अच्छे से पढ़ा होता, मैं आपको और बेटर पढ़ा रहा होता, maybe that would be possible. या हो सकता है मैं आज जहां पे हूं, मैं यहां पे चार साल या पांच साल पहले पहुंच जाता। सो बेसिकली that means मैंने चार पांच साल वेस्ट किए in exploring the options which suited my personality, which gave me pleasure, which gave me motivation कि हाँ यार मुझे ये काम करना है, ये मुझे अच्छा लगता है। ये अच्छा लगने वाला काम तक पहुंचते पहुंचते मैंने चार साल इंजीनियरिंग की, मैंने नौकरी की, मैंने एन डी ए के पेपर्स दिए, मैंने बहुत सारे कॉम्पिटिटिव पेपर दिए, even I prepared for bank P O, I prepared for S S C, जो गवर्नमेंट नौकरियां जो मम्मी पापा कहते हैं कि भाई या तो गवर्नमेंट नौकरी कर लो, तो उसके लिए भी मैंने प्रिपरेशन की, जे ई की प्रिपरेशन कर लो, उसके लिए भी मैंने प्रिपरेशन की। तो ये सारी जो प्रिपरेशन थी उसमें मैंने बहुत सारा टाइम वेस्ट किया। अगर मुझे पता होता कि मुझे यहीं आना है पहले से, तो शायद मैं सही डिसीजंस लेके यहाँ पे जल्दी पहुंच गया होता और आज ज़िंदगी में और अच्छा कुछ कर रहा होता, या मे बी जो मैं पाँच साल बाद अचीव करूंगा वो मैं पाँच से दस साल पहले अचीव कर चुका होता। So that is the criticality of this situation and that is how important is deciding your career options. तो career options कैसे decide करने हैं, क्या करना है, ये सारी चीज़ें आपको मैं ये यहाँ पे समझाने वाला हूँ। So basically if you are confused about the career choices and you need guidance in choosing the correct career option, then I have something for you. I have definitely a very good thing for you. क्या है ये समझाता हूँ आपको जल्दी से। So basically I was planning to take a career counselling session for all my students. ये जो Career Counselling सेशन होगा, ये सबसे पहली बात है पेड होगा, फ्री नहीं होगा। फ्री क्यों नहीं होगा, पेड क्यों होगा, इसका रीजन मैं आपको बताता हूं। कोई भी चीज़ जो आपको फ्री में मिलती है लाइफ में, आप उसकी इंपॉर्टेंस नहीं समझते हो। आपको लगता है कि यार ये तो चीज़ फ्री में मिल रही है, आप उसको इंपॉर्टेंट नहीं लेते, आप उसको टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हो। अरे ये आएंगे, ये कुछ बोलेंगे, कुछ करियर के बारे में बताएंगे, फ्री में है तो छोड़ो, देख लेंगे, अटेंड कर लेंगे, मन करेगा तो अटेंड कर लेंगे, टाइम होगा कर लेंगे, और वहाँ पे बैठ के तफरी करेंगे, वहाँ पे बैठ के दूसरों को डिस्टर्ब करेंगे। तो मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ बस वो बच्चे इस Career Counselling को अटेंड करें who are serious for their career, जो ज़िंदगी में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, जिनको ज़िंदगी में कुछ नहीं करना, दूसरों की बुराइयाँ करनी है, दूसरों के बैक बिचिंग करनी है, उनके लिए ये नहीं है। पहले बता देता हूँ, ये सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए है who are serious, या ये सिर्फ उन्हीं पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चों के लिए सीरियस है, जो चाहते हैं कि मेरा बच्चा अपने पैरों पे खड़ा रहे। If you want to stand on your own feet, if you want to do something in your life, if you want to accomplish something in your life by your hard work, by the efforts, then this counselling is just for you. बाकी किसी के लिए नहीं है, जो टाइम पास करने वाले उनके लिए नहीं है। इसीलिए मैंने इसमें एक नॉमिनल सी फीस लगाई है अगर आप इस काउंसलिंग को अटेंड करना चाहते हैं तो। ये काउंसलिंग दो टाइप से हो रही है। पहली टाइप की काउंसलिंग जो होगी that is a group counselling. Group counselling का मतलब है कि उस एक पर्टिकुलर ग्रुप बनाया जाएगा जिसमें मैक्सिमम फिफ्टी लोग होंगे। I am repeating again, जिसमें मैक्सिमम फिफ्टी Students होंगे, ठीक है। उस ग्रुप में आपको काउंसलिंग किया जाएगा कि क्या क्या ऑप्शंस हैं, करियर ऑप्शंस आपके पास। अगर आपके पास पीसीएम है क्लास इलेवन ट्वेल्थ में, अगर आपके पास पीसीबी है इलेवन ट्वेल्थ में, if you are a commerce student और if you are a arts student, तो क्या क्या ऑप्शंस हैं आपके पास, आपकी पर्सनालिटी कैसी है, किस पर्सनालिटी के हिसाब से, आपकी पर्सनालिटी के हिसाब से what are the options for you. और that to पुराने ऑप्शंस नहीं, इंजीनियरिंग, मेडिकल और ये सारी पुरानी चीज़ें नहीं, वो तो हैं ही। उसके साथ साथ ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में कौन कौन से करियर ऑप्शंस हैं, नए करियर ऑप्शंस जो शायद आपको, आपके चाचा को, आपके ताऊ जी को, आपके पापा को नहीं पता होंगे। क्यों नहीं पता होंगे? क्योंकि वो जिस फील्ड में काम कर रहे हैं वो उसी फील्ड के बारे में जानते हैं। अब मैं एजुकेशन लाइन से हूं तो मैं एजुकेशन के बारे में जानता हूं, क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं कोर्स करिकुलम में, कब पेपर हो रहे हैं, कब पेपर नहीं हो रहे हैं, क्या क्या चेंजेस हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से, कौन सा टीचर कैसा पढ़ा रहा है, कौन सा स्कूल कैसा कर रहा है, कौन सा कॉलेज अच्छा है, कहाँ का प्लेसमेंट अच्छा है, ये मुझे कैसे पता? Because I have been in this industry for around eleven to twelve years now, and as a result मुझे अब इस फील्ड के बारे में पूरा गाइडेंस हो गया है, मुझे इस फील्ड के बारे में पूरा पता चल गया है कि क्या क्या चीज़ें किस समय पे क्या कैसे कर सकते हैं। और मैंने इतने सारे बच्चों को अभी पढ़ा दिया है, सो अराउंड मैंने करीब तीन चार लाख से ज़्यादा बच्चों को अभी तक पढ़ा चुका हूं और उनको करियर गाइडेंस भी प्रोवाइड कर चुका हूं कि भाई क्या क्या कर सकते हो आप, what are the career options. So features क्या रहेंगे इस करियर काउंसलिंग के, that I am I will be telling you very quickly. So पहली चीज़ है एक्सपर्ट गाइडेंस मिलेगी आपको twenty first century career options के हिसाब से। तो वो करियर ऑप्शंस मैं आपको नहीं बताऊंगा जो आज की डेट में बाहर हो गए हैं मार्केट से, जिनकी मार्केट में डिमांड नहीं है या आने वाले तीन चार पाँच सालों में उनकी डिमांड खत्म हो जाएगी। ऐसा कोई भी करियर ऑप्शन मैं आपको नहीं बताऊंगा। मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट करियर ऑप्शंस बताऊंगा जिसका स्कोप आगे तीस चालीस पचास साल तक रहे, क्योंकि आप आज जो पढ़ाई करोगे, the stream you are choosing, the courses which you will be doing today should be aimed in order to Make your life comfortable such that कि आप तीस चालीस साल तक वो काम कर सको। एक ऐसा कोई करियर ऑप्शन बताए जो तीस चालीस साल तक चले, तो ऐसा करियर ऑप्शन बता दे जो दो साल बाद, चार साल बाद जिसकी डिमांड कम हो जाएगी, तो again you will be in a problematic situation. तो पहली चीज ये। दूसरी चीज, we'll be telling you about the personality traits depending upon various career options. कौन कौन सी पर्सनालिटी के लोग कौन कौन से करियर ऑप्शंस को चूज करें जिसमें सक्सेस रेट ज्यादा हो। So let's say your personality is extrovert, you have good communication skills, you have good managerial skills. आप साइंस से हो तो मैं आपसे ये नहीं बोलूंगा, लेकिन you are weak technically, आपको बहुत ज्यादा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स समझ में नहीं आता, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं, आप एक्सट्रोवर्ट हो, आप मैनेजेरियल स्किल्स आपके अंदर अच्छी है, पर आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, टेक्निकली आप बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं हो, लेकिन आपने फिजिक्स साइंस से इलेवन ट्वेल्थ कर रहे हो, या आप ट्वेल्थ में हो, या आप इलेवेंथ में हो, या आप टेंथ के बाद ये प्लान आउट कर रहे हो कि I take physics chemistry maths, I take science stream. Then in that case आपकी पर्सनालिटी के हिसाब से आपको क्या सूट करता है करियर ऑप्शन में। आपको टेक्निकल वाला तो क्लियरली करियर ऑप्शन सूट नहीं करेगा। अब अगर टेक्निकल वाला करियर ऑप्शन सूट नहीं करेगा, then what are the other options you have, what are the alternatives you have as a career, जिसमें आप ज्यादा अच्छा कर सकते हो, जिसमें आप एक्सेल कर सकते हो। देखो, हर आदमी के लिए हर चीज नहीं बनी। शायद आर्मी डिफेंस फोर्स मेरे लिए नहीं बनी थी क्योंकि मेरे अंदर ऑफिसर लाइक क्वालिटीज नहीं थी, बट मेरे अंदर जो क्वालिटीज थी वो क्वालिटीज मुझे आज हेल्प करती हैं एक अच्छा टीचर बनने के लिए। I have good communication skills, I have good knowledge of mathematics, I am confident on screen, off screen, I can communicate with my students, I can motivate them. These all qualities help me in becoming a good teacher. Maybe an average teacher, मैं एक average teacher ही हूं, मैं हमेशा बोलता हूं, पर ये average teacher एक good teacher बनेगा धीरे धीरे अगर ये मेरे अंदर qualities रहेंगी और इन qualities को मैं और ज्यादा upgrade करता रहूंगा time के साथ, right. Second, so third, the medium in which we'll be uh, conversing in this particular uh, career counseling session can be English, can be Hindi, can be English. So depending upon your choice, if you understand only English, we'll be talking to you in only English. If you are comfortable with Hindi, I'll talk to you with in Hindi. And if you are comfortable with English and Hindi both, then we can communicate in English. Right? So if you are a student from, let's say, South India, right? So most of the students from South India, they prefer English as the language because Hindi samajhne mein you have some problem. You have problem in understanding Hindi language. But if you are willing to attend this session in English, I'll be happy to converse with you in English. And if you are a North Indian student or if you are from, let's say, North India, part of North India, and if you are comfortable in Hindi, मैं हिंदी में भी बात कर सकता हूँ, मैं आपको हिंदी में भी समझा सकता हूँ, आपको भी, आपके पेरेंट को भी। सेम, अगर आप नॉर्थ इंडिया से हैं, साउथ इंडिया से, आपको हिंदी भी आती है, इंग्लिश भी आती है, तो हम लोग हिंदी इंग्लिश में भी बात कर सकते हैं। जैसे मैं आपको समझाता हूँ मैथमेटिक्स, वैसे ही मैं आपकी Career Counselling करूंगा। यहाँ कोई और Career Counselling नहीं करेगा। ये जो एक्सपर्ट गाइडेंस की बात कर रहा है ये मैं खुद करूंगा। और मैं कितना पेन लेता हूं अपने बच्चों के लिए ये शायद आपको अभी तक समझ में आ गया होगा, जब मैंने आपके doubts क्लियर किए होंगे, मैंने आपको बताया होगा, मैंने आपके मैसेजेस का एक एक रिप्लाई किया होगा। तो I am very serious about all my students और मैं इसके लिए कुछ प्रूफ नहीं दे सकता, वो आपको पता है, right. Then the maximum number of students that can join in the group is fifty. So fifty से ज़्यादा बच्चों की एक बार में ग्रुप Career Counselling मैं नहीं करूंगा। मैक्सिमम फिफ्टी Students रहेंगे अगर आप ग्रुप Career Counselling वाला ऑप्शन लेते हो तो, क्योंकि मुझे लगता है कि फिफ्टी से ज़्यादा अगर बच्चे हो जाएंगे तो मैं हर बच्चे की प्रॉब्लम्स को, उनके पर्सनालिटी को एड्रेस नहीं कर पाऊंगा, उनके doubts को एड्रेस नहीं कर पाऊंगा। सो मैक्सिमम फिफ्टी Students रहेंगे। ये जो सेशन रहेगा ये एक इंटरैक्टिव सेशन रहेगा wherein you don't have to type. जैसे हमारी एप्लीकेशन पे आप टाइप करते हो, नहीं, ये जूम सेशन रहेगा, पूरा का पूरा रिकॉर्डेड रहेगा, हमारी एप्लीकेशन पे ही रहेगा, पर जूम सेशन रहेगा। एज अ रिजल्ट आपको जो doubts हैं, आपको जो प्रॉब्लम्स हैं, वो आप मुझसे पूछ सकते हो, हम लोग डायरेक्ट बात कर सकते हैं। We can interact with each other, we can talk to each other. If you have any queries, if you have any doubt, you can ask me then and there, right. If you want personal guidance, I can give you personal guidance as well. अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे ग्रुप में फिफ्टी के ग्रुप में नहीं बैठना, मुझे वन टू वन काउंसलिंग चाहिए, मुझे ऐसा चाहिए कि सर आप मेरी प्रॉब्लम सुने, आप मेरी पर्सन पर्सनालिटी को एनालाइज करने में मुझे हेल्प करें एंड then मुझे हेल्प करें एक सही करियर चॉइस चुनने का। देखो जो करियर चॉइस है वो मैं आपको बताऊंगा नहीं, क्योंकि अगर मैंने आपको बता दिया तो वही वाली बात है जैसे आपके चाचा ने आपको बता दिया, आपके दादाजी ने आपको बता दिया, आपके पापा ने, फूफा ने आपको बता दिया कि भाई ये बन जाओ और तुम उसके पीछे लगे हुए हो, तो वो तुम्हारी चॉइस नहीं है, वो तुम्हारे रिलेटिव की चॉइस है। एज अ रिजल्ट मैं आपको चॉइसेस दूंगा, मैं आपको ऑप्शंस बताऊंगा कि these are the options, और ऐसे ऐसे ऑप्शंस जिनके बारे में शायद आपने भी नहीं सुना हो, आपके मम्मी पापा ने भी ना सुना हो, आपके चाचा चाची ने भी ना सुना हो, क्योंकि ऐसे ऑप्शंस हैं आजकल की दुनिया में जो ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है। तो वो ऑप्शंस मैं आपको बताऊंगा। एज अ रिजल्ट आप अपना करियर डिसाइड करने में जो डिसाइडिंग फैक्टर आएगा, जो करियर डिसाइड करने में आपके लिए ईजी हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा अच्छा मुझे यहां से यहां तक जाना है, मुझे यहां से यहां तक जाना है, उसके लिए मुझे ये ये सारी चीजें करनी पड़ेंगी। After class twelfth I have to do this, after class tenth I have to choose let's say P C M, after class twelfth, after class tenth I have to choose let's say P C B, after class tenth I have to choose arts, after class twelfth I have to go to this particular college, these are the good colleges जो मुझे मेरी मंजिल तक पहुंचा सकते हैं, these are the good colleges जिनके through, these are the good courses जिनके थ्रू मैं अपने करियर ऑब्जेक्टिव को पूरा कर सकता हूं, मैं अपने एम को पूरा कर सकता हूं लाइफ में। सो, वो सारी चीजों के लिए मैं आपको वन ऑन वन भी सेशन प्रोवाइड करूंगा। इंटरैक्टिव सेशन होगा, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं।
Starts from March fifteen. So this particular counselling session will start from March fifteen. ठीक है, जो पर्सनलाइज्ड वाला सेशन होगा उसकी फीस थोड़ी सी मैंने ज़्यादा रखी है, and that is just because क्योंकि पर्सनलाइज्ड सेशन में मुझे आपको पूरा टाइम देना पड़ेगा। You know I am very busy with C U E T वाला maths, I am busy with nine tenth eleven twelfth का मैथ्स, अभी हमारा टेंथ का भी बैच चल रहा है, हमारा एन डी ए का भी बैच चल रहा है। सो मैं थोड़ा सा बिजी रहता हूँ। इस बिजी चीज़ को, मतलब उसमें से, उस बिजी स्केड्यूल में से टाइम निकालना आपके लिए, जहाँ आप रह सकते हो, आपके पेरेंट्स भी रह सकते हैं और हम लोग वन ऑन वन अपने doubts क्लियर कर सकते हैं, मैं आपको करियर ऑप्शंस बता सकता हूँ, इसके लिए थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ेगा। एज अ रिजल्ट उस टाइम की मैं आपसे वैल्यू मांग रहा हूँ, that's it. बहुत ज़्यादा आपसे कुछ पैसे नहीं मांग रहा हूँ। और ये जो फीस रखी है ये मैंने आपको बता दिया क्यों रखी है, ठीक। तो मैं हर चीज़ का आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ ताकि बाद में ये ना कहना कि सर आप तो डैश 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 हो रहा है, ये तो ऐसे ही हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है, ऐसे नहीं हो रहा। हर चीज़ का मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ। Students from class nine to twelfth can attend this session along with your parents. So अगर आप क्लास नाइन्थ में हैं, आपको ये डिसाइड करना है मुझे इलेवन ट्वेल्थ में कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं, आप टेंथ में हैं and you are not able to decide कि मुझे कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं, मुझे करियर क्या बनाना है, मुझे फाइनली क्या बनना है, अगर ये आपको क्लियर नहीं है तो आपको अगर फाइनली क्या बनना है या आपको क्या करने में अच्छा लगता है या आप क्या चीज़ ज़्यादा अच्छे से कर सकते हो, अगर आपको ये क्लियर नहीं है then in that case आप ये भी चूज़ नहीं, आप सही ये भी डिसाइड नहीं कर सकते कि मुझे कौन से सब्जेक्ट्स चूज़ करने चाहिए according to my aptitude, according to my personality. ये भी आप डिसाइड नहीं कर पाओगे अगर आपने कुछ गलत डिसाइड किया। Let's say आपका एप्टीट्यूड है कॉमर्स लेने का, आपने पीयर प्रेशर में आके, क्योंकि मेरे सारे फ्रेंड्स साइंस ले रहे हैं या मेरे मम्मी पापा ये कह रहे हैं कि भाई आपको इंजीनियर बनना है, आपने ज़बरदस्ती साइंस ले ली, आपका एप्टीट्यूड नहीं है साइंस लेने वाला, आपको साइंस चलाने में, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो चलाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। और ये प्रॉब्लम सिर्फ महीने दो महीने की नहीं है, ये प्रॉब्लम पूरे दो साल की है और आपके आने वाली ज़िंदगी तक ये प्रॉब्लम बढ़ती ही जाएगी, कम कभी नहीं होगी। या तो ट्वेल्थ के बाद आप अपना स्ट्रीम चेंज कर लो, आपने पी सी एम लिया था पर आपको नहीं समझ में आ रहा कुछ भी, तो आप क्या हुआ, आपने फिर या तो कॉमर्स ले लिया या आर्ट्स ले लिया, लेकिन तब भी आपने अपने लाइफ के दो साल वेस्ट किए वो चीज़ पढ़ने में जो आपको ज़िंदगी में कभी करना ही नहीं था या जहां तक आपको पहुंचना ही नहीं था, जो आपके बस की बात नहीं थी। इन that case आपने क्या किया, वो दो साल वहां पे वेस्ट किए। हो सकता है आप उससे बहुत सारी चीज़ें सीखे। Every failure teaches you, that is also true. Her failure आपको कुछ ना कुछ सिखाती है। मैं बहुत बार फेल हुआ, मैं उससे सीखता हूँ। हर अच्छा आदमी जब भी फेल होता है वो उससे कुछ ना कुछ सीखता है। आप भी सीखोगे, ऐसा नहीं है कि वो टोटली वेस्ट ऑफ टाइम हो जाएगा, बट वो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन देगा, पहली चीज़ मेंटली भी, फिजिकली भी, एंड थर्डली आपका टाइम बहुत ज़्यादा उसमें किल होगा।
तो सही डिसीजन लेना after class tenth is very very important. सही स्ट्रीम चूज करना after class tenth is very very important. तो बेसिकली ये Career Counselling के सेशंस तो बच्चे को शुरू कर देने चाहिए क्लास नाइन टेंथ से ही, बट क्योंकि हमारे इंडिया में इसके लिए बहुत ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है, neither the parents are aware nor the teachers are aware nor the students. तो जब पेरेंट्स और टीचर्स ही अवेयर नहीं है तो हमारे बच्चे, हमारे Students कैसे अवेयर होंगे? और यही अवेयरनेस मैं आपको लेके आया हूँ। और इस अवेयरनेस को फैलाने के लिए, बढ़ाने के लिए मेरे पास बहुत सारे प्लान्स हैं जो मैं इस चैनल पे अभी आपके लिए स्टार्ट करूंगा। और आपको सच्ची में ये महसूस होगा, you will feel the difference कि सर जो बता रहे हैं उसमें कोई चीज़ है, मतलब उसमें कुछ वैल्यू है, उसमें मुझे कुछ समझ में आ रहा है, it is adding to my life. किसी भी तरीके से वो चीज़ अभी आपको दिखाई देने लगेगा कुछ ही समय में, right. You can ask your doubts and queries whatever you have in your heart. जो भी आपके doubts हैं, जो भी आप क्वेरीज हैं, मे बी वो क्वेरीज, वो doubts जो आप पेरेंट्स के साथ डिस्कस नहीं कर सकते, जो मे बी आप अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करते हो, मुझे आप बड़ा भाई मान के डिस्कस कर सकते हो। मैं डिस्क्लेमर देता हूं, मैं ये आपको हंड्रेड परसेंट एश्योरिटी देता हूं कि अगर आप नहीं चाहोगे कि आपके पेरेंट्स से वो चीज़ बात की जाए, या आप नहीं चाहोगे कि आप पेरेंट्स को डायरेक्टली वो चीज़ बताओ which can hurt your parents, which can hurt your parents feeling, तो मैं इनडायरेक्टली या किसी और तरीके से उसको मोल्ड करके आपके पेरेंट्स को समझाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। So I will be a mentor, I will be a friend as well. और अगर आप पेरेंट्स के साथ आते हो और उनके सामने ओपन अप होके आते हो तो, तो वो बेस्ट चीज़ है ही, तब तो बेस्ट है। आपके पेरेंट्स को आप पता है कि आप क्या चाहते हो, आप क्या दिल से चाहते हो, आप क्या करना चाहते हो। आप और आपके पेरेंट्स की जो सोच है वो सिंक्रोनाइज्ड है। That is again a very important thing. तो अगर ज़रूरत पड़ी पेरेंट्स की भी काउंसलिंग करने की तो वो भी मैं करूँगा, डेफिनेटली करूँगा, उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये सब करने के बाद, ये सारा सेशन अटेंड करने के बाद, this will definitely help you in making the right decision at right time. So if you are in class twelfth, class twelfth के बाद आपको क्या करना है? मे बी बहुत सारे बच्चे ऐसे हो जिनको इंडिया में नहीं रहना, फॉरेन में जाना है, फॉरेन में जाके कोई कोर्सेज करने हैं, उनको स्कॉलरशिप्स के बारे में नहीं पता। अभी मैं आपको बताता हूँ, दो स्टूडेंट हैं मेरे, both are both of them are from Kolkata. दोनों ही बच्चों ने, एक बच्चे को मिली around one point five zero C R की स्कॉलरशिप, जिसमें पूरी ट्यूशन फीस माफ है और सिर्फ रहने का पैसा देना है यू एस में। यू एस का बहुत अच्छा कॉलेज है, वहां पे उसका एडमिशन हुआ है। He is from science background but he has opted for a arts course, an arts course. तो उसने आर्ट्स कोर्स लिया है, है वो साइंस बैकग्राउंड से। उसको पता था कि मैं भाई जे ई का पेपर नहीं निकाल पाऊंगा, आई I T J E मेरी बस की बात नहीं है, क्योंकि one percent of the population वही क्रीम बच्चे जो होते हैं वहां पे सेलेक्ट होते हैं, बहुत कंपटीशन है, मैं जे ई नहीं निकाल पाऊंगा। कोई बात नहीं, उसको पता था, उसको ये पता था कि भाई ये मैं नहीं कर पाऊंगा, तो अगर मैं ये नहीं कर पाऊंगा तो then what is the next option. तो नेक्स्ट ऑप्शन उसको दिखाई दिया कि मुझे बाहर जाना है और that to scholarship से जाना है, क्योंकि मेरे घर की कंडीशंस इतनी अच्छी नहीं है कि मैं उसको, मेरे मम्मी पापा उसको पे कर पाएँ।
एज अ रिजल्ट उसको स्कॉलरशिप मिली और स्कॉलरशिप के लिए उसने क्लास इलेवेंथ से ट्वेल्थ से, मतलब टेंथ के बाद से उसने प्रिपरेशन करना शुरू कर दिया कि क्या क्या ऐसा किया जाए ताकि मुझे उसकी स्कॉलरशिप मिले। और दो साल मेहनत की, थर्ड ईयर में जब आप वो क्लास ट्वेल्थ पास आउट हो रहे हैं तो वो उनकी मेहनत रंग ला रही है। एज अ रिजल्ट एक बच्चे को one point five zero C R की स्कॉलरशिप मिली है, the other one उसको मिली है one point seven five C R की scholarship. The other student is preparing, will be going for astrophysics as graduation. तो ग्रेजुएशन में वो एस्ट्रोफिजिक्स ले रहा है सब्जेक्ट और एस्ट्रोफिजिक्स में वो अपना ग्रेजुएशन करने वाला है, अगेन फ्रॉम यू एस, जहां पे उसको सिर्फ रहने का खर्चा देना है। फोर इयर्स का कोर्स है, फोर इयर्स में रहने का खर्चा देना है और ये जो रहने का खर्चा है वो भी वो बियर कर सकता है खुद से, क्योंकि वहां पे वर्क करना अलाउड है। और वर्क भी उसको बाहर जाके नहीं करना, यूनिवर्सिटी कैंपस में ही उसको पार्ट टाइम जॉब भी मिल रही है। That too it is written in his call letter. तो ट्यूशन फीस पूरा कॉलेज दे रहा है, वहां पे जो वो वर्क परमिट है वो भी कॉलेज दे रहा है, मतलब पूरी की पूरी फीस माफ है एक तरीके से। और वो यू एस जाके पढ़ाई करेगा। चार साल बाद जब वो अपने उस वर्ल्ड के बेस्ट कॉलेज से निकलेगा तो सोचिए उसकी क्या मार्केट वैल्यू होगी, उसकी क्या जॉब सिक्योरिटी होगी और उसको क्या पैकेज मिलेगा। ये चीज़ समझिए। बहुत सारे बच्चे हमारे इंडिया में उनको पता ही नहीं होता करना क्या। अरे ट्वेल्थ हो जाएगी तब देखेंगे क्या करना है, अरे टेंथ तो कर ले फिर उसके बाद सोचेंगे क्या करना है। और एज अ रिजल्ट आप कभी सोच ही नहीं पाते हो कि आपको क्या करना है, what is good for you, what is bad for you, what is meant for you, what is not meant for you. ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो हमारे क्या क्या कोर्सेज हैं, इसमें क्या क्या किस तरीके से मैं आपकी हेल्प करूंगा, ये मैं आपको जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूं। इसको ज़्यादा लंबा नहीं बनाते हैं, इसको जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो you can call a number. Number मैं आपको दे देता हूं, नंबर है nine eight seven one nine four double five double two. आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपके पेरेंट्स चाहते हैं इस नंबर पे बात करना, आप बात कर लो, या आप अपने पेरेंट्स से बात कराना चाहते हो आप बात कर लो। Career Counselling के लिए Career Counselling हमारी तरफ से रहेगी, ठीक है। इसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। वैसे मैंने सारी डिटेल ऑलरेडी कवर कर दी है इस Career Counselling के बारे में। Now let's come to the part की कौन कौन सी चीजें। तो देखो मैं Career Counselling कर कैसे रहा हूं। So basically I have divided this career counselling session into four parts. Four भी नहीं, ज्यादा पार्ट्स में ब्रेक किया है। सो बेसिकली जो ये ग्रुप डिस्कशन है, ये भी ग्रुप डिस्कशन ऐसा नहीं होगा कि कॉमर्स का बच्चा भी बैठा है, आर्ट्स का बच्चा भी बैठा है, पीसीएम वाला भी बैठा है, पीसीबी वाला भी बैठा है, क्योंकि अगर ऐसे होगा तो किसी को भी कुछ समझ में नहीं आएगा। जो कॉमर्स का बच्चा है वो बोर हो जाएगा जब मैं इंजीनियरिंग के बारे में बता रहा हूँ, या जब मैं मेडिकल के बारे में बता रहा हूँ तो पीसीएम वाले बच्चे के लिए वो चीज़ है ही नहीं। एज अ रिजल्ट आपको मज़ा नहीं आएगा, आपको लगेगा टाइम वेस्ट हो रहा है। तो टाइम किसी का नहीं वेस्ट करना, आपको आपकी फील्ड के बारे में बताना है, आपको आपकी फील्ड में क्या क्या ऑप्शंस हैं ये बताने हैं, आपकी पर्सनालिटी के हिसाब से क्या सूट कर सकता है। उसके लिए हमने अलग अलग Career Counselling के कोर्सेज बनाए हैं। तो जो पहला कोर्स है that is a group career counselling for P C M students. So if you are in class twelfth and if you have taken P C M as the main subjects, then this particular course is just for you. So if you want to enroll in this group career counseling session, whose which uh, the, the fees of which uh, is just four ninety-nine rupees, तब आप इस कोर्स में एनरोल करेंगे P C M अगर आपने लिया हुआ है, या वो बच्चे, those students who are in class tenth right now but are preparing to go to P C M batches, are preparing to opt for P C M courses. अगर आप क्लास इलेवन ट्वेल्थ में P C M opt करने का सोच रहे हो या P C M के बारे में आपको जानकारी चाहिए, then this course is definitely for you, ये आपके लिए है। ठीक, ये ग्रुप को करियर काउंसलिंग कोर्स जो है इसमें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, maximum fifty students will be there, उससे ज़्यादा बच्चे नहीं होंगे। अगर उससे ज़्यादा बच्चे होंगे तो वो फिर वो नेक्स्ट सेशन में कंप्लीट करा रहे होंगे हम career counselling. Next is personal career counselling for P C M students. Now if you want कि वन ऑन वन बैठ के आपकी करियर काउंसलिंग हो, आपके doubts क्लियर हो, आपको सब चीज़ें समझाई जाएं, तो one on one career counselling भी आपके लिए अवेलेबल है। इसकी जो फीस है that is a bit higher, that is nine ninety nine. So if you are a P C M background student, you are looking for personalised career counselling, then you have to opt for this course. आपको ये कोर्स आपके एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, माहेश्वरी क्लासेस एप्लीकेशन पे, वहां से इस कोर्स में आप एनरोल कर सकते हो। Third course is group career counselling for P C B student. So if you are from a bio background, और बायो बैकग्राउंड से क्या क्या पेपर्स हैं, कौन कौन से फॉर्म्स निकल रहे हैं, कौन कौन से फॉर्म्स भरने हैं, कब आते हैं वो फॉर्म, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे बताऊंगा। कौन से कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए, कौन से अच्छे कॉलेजेस हैं, कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ से अच्छा प्लेसमेंट होता है, कम फीस होती है, कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ फीस तो थोड़ी सी ज़्यादा है पर प्लेसमेंट अच्छा है, कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ पे आपको लोन तुरंत मिल जाएगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। <coughs> Right, so group career counselling for P C B student. So if you are from P C B background या if you are in class tenth और ninth and you are looking for P C B में क्या क्या करियर ऑप्शंस हैं ये आप जानना चाहते हो, बायोस लेना चाहते हो, बायो में आपका इंटरेस्ट आ रहा है, then this course is definitely for you. Again इसमें जो मैक्सिमम लिमिट है स्टूडेंट की that is fifty. ठीक, the fees is four ninety nine. Same we have a personalized career counseling for P C B students. So if you are a P C B student and you are looking for personalized career counseling, then this course is just for you. इसकी फीस अगेन थोड़ी सी हायर है, नाइन नाइंटी नाइन है, सबकी फीस बराबर है, राइट। इसके बाद next is personal career counselling for commerce student. So if you are a commerce student, अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो और आप चाहते हो कि भाई मेरी पर्सनल करियर काउंसलिंग हो, मुझे सारे कॉमर्स के बारे में हर चीज के बारे में बताया जाए, not just C A, not just C S, और भी ऑप्शंस बताइए सर, और मैं क्या क्या कर सकता हूं, what are the career options जहां पे मैं अपनी लाइफ सेट कर सकता हूं, जहां मैं एक सक्सेसफुल आदमी बन सकता हूं। तो इसके लिए again you have personal career counselling for commerce student as well as group career counselling for commerce student. इसकी फीस यहां गलत लिखी है, the fees is four ninety nine. So four ninety nine for group discussion for group counseling and nine ninety-nine for personal counseling. Again, this course is just for commerce student. The next is group career counseling for arts students. So if you are from arts background or if you are preparing to take arts as your major subjects in class eleventh and twelfth, then this particular counseling is just for you. Again, if you want to take the group career counseling, you can opt for this course. If you are looking for personalized career counseling in arts, then this is your course. ये आपका कोर्स है। कब से शुरू हो रहा है? This is starting from fifteenth of March. अब इससे पहले मैं एक और चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ भाई, सी यू ई टी के forms are already out. The last date to fill your C U E T paper is just twelfth of March. तो आज भाई हैप्पी होली हो गई है, happy Holi to each and every one of you. और ट्वेल्थ ऑफ मार्च को is the last date for filling the C U E T form. तो whether you are from arts background, whether you are from C P C M background, whether you are from bio background और अ कॉमर्स स्टूडेंट, C U E T का फॉर्म पहले भर दो। उसके बाद भी अगर ये करियर काउंसलिंग करोगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। करियर काउंसलिंग आप आराम से कर ले जाओगे, आप सब कुछ समझ जाओगे, आपके पास ऑप्शंस खुले रहेंगे। Firstly open up all your options, कोई ऑप्शन क्लोज मत करते चलो, क्योंकि धीरे धीरे तो सब ऑप्शन क्लोज होंगे, अभी खुले हुए हैं, सबको यूटिलाइज करो, मेक मोस्ट ऑफ it, ठीक है। सो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, if you are really excited about choosing the right career at right time, then I think this is the best way you can do that, ठीक है। तो मैं और मेरी टीम पूरा मिलके आपकी हेल्प करेंगे, आपके पेरेंट्स को काउंसिल करेंगे, आपको काउंसिल करेंगे, जितनी हेल्प हमारी तरफ से हो पाएगी वो सारी हेल्प आपके लिए करने को तैयार है, ठीक है। सो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, अपने जूनियर्स को, ताकि वो भी अपनी लाइफ में करेक्ट डिसीजन करेक्ट टाइम पे ले पाए। एज अ रिजल्ट उनकी लाइफ कंफर्टेबल हो जाए, सक्सेसफुल हो जाए और सही समय पे सही गाइडेंस के थ्रू वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाए। That's it. Thank you for each and everything. We'll meet in the next class. Till then, take care. God bless you all. Bye bye. जय हिंद. अपना ख्याल रखिए। Bye bye.